साथियों, आयुष के खेत्र में, इन्मेस्मेंट और इनोवेशन की संभावना है, और सिमीत है। आयुष दवां, सप्लिमेंट्स और कॉस्मेटिस के उत्पादन में, हम पहले ही अभूत पुर्वत तेजी देख रहे हैं। आपको ज्वान करके आनन्द होगा, 2014 से पहले, जहां आयुष सेक्टर में, तीन बिलियन डॉलर से भी कम का काम था, 14 से पहले, तीन बिलियन डॉलर से भी कम, आज ये बढ़कर, अठारा बिलियन डॉलर को भी पार कर गया है। जिस प्रकार पूरी दुनिया में आयुष प्रोडक्स की मांग बढ़ रही है, उससे ये ग्रोथ आने वाले वर्षों में और ज्यादा बढ़ेगी। नेशनल सप्लिमेंट्स हो, मेडिसिन्स का सप्लाई चेन मेनेजमेंट हो, आयुष आधारित, डैयोनिस्टिक ठूल्स हो, या फिर टेली मेडिसिन। हार तरफ इन्वेस्टमेंट और इनोवेशन की नई संभावना है। साथियों, आयुष मंत्राले ने ट्रेडिशनल मेडिसिन्स ठेत्र में स्टार्ट अप कल्चर को प्रोसान देने के लिए कई बड़े कदम उठाए हैं। कुछ दिन पहले ही, All India Institute of Ayurveda के द्वारा विक्सित की गई एक इंक्यूबेशन सेंटर का उद्धातन किया गया है। जो स्टार्ट अप चैलेंज आयोजित किया गया है, उसमें भी जिस प्रकार का उद्धा युवाओं में देखने को मिला है, वो बहुत ही एंकरीजिंग है। और आप सब मेरे नौजवान साथी तो ज़्यादा जानते हैं, कि एक प्रकार से भारत का स्टार्ट अप का इस्वर्णिम यूग सुरूच हो चुका है, एक प्रकार से भारत में आज युनिकॉंस का दोर है। साल 2022 में ही, यहने 2022 को अभी 4 महिने पूरे नहीं हुए है, साल 2022 में ही अब तक भारत के 14 स्टार्ट अप्स युनिकॉंस क्लब में जुड़ चुके हैं। मुझे पूरा विश्वास है कि बहुत ही जल्द आयूश के हमारे स्टार्ट अप से भी युनिकॉंस उभर कर सामने आएगा।